ये देखिए, ये तो चारपाई का पाया लग रहा है।
ये देखिए
ये बेलना, ये पता नहीं क्या है। ये लाठी है कुत्ता मारने वाला। और ये बहुत सारी किताबें, वुडन हॉलो, इसका मतलब मुझे नहीं पता। ये देखिए, बहुत ही पुराने ज़माने में इस कप में चाय पिया जाता था।
वीडियो बना
ये उनके चप्पल राजा महाराजाओं के।
तो वीडियो बना, लेकिन गाली को
ये मेरे कुछ दोस्त लोग आए हुए हैं मेरे साथ घूमने।
और ये पुरानी औषधि।
ये देखिए पुरानी औषधि, इसे वैद्य लोग दवाई बनाया करते थे।
अरे मूंग
ये देखिए मूंग दाल है
ब्लैक ग्राम।
और यहाँ पे एक छोटी सी किराना दुकान खुल चुकी है
जी। यहाँ से आप कुछ भी सामान ले जा सकते हैं अपने रोजमर्रा जिंदगी में यूज करने के
परिवार के लिए।
अगर आपको पपीता खाने का मन कर रहा तो वो भी है यहाँ पर।
लिए। आप ये बीज भंडार है, इसमें आप बीज ले जाकर आप अपने घरों में लगा सकते हैं, अपने खेतों में।
अरे यार एक तरफ से इधर से सब तरफ से घूम के यार, ऐसे ऊपर में भी देख लो, ऊपर में भी सब रखा हुआ है।
ये देखिए बीज भंडार है इसे। ये म्यूजियम नहीं है, बीज भंडार है। और वो देखिए ऊपर बहुत ही लकड़ियों का औजार बनाया हुआ है।
बहुत ही खूबसूरत तैयार किया गया है।
ये हम आपको जूम कर कर दिखा रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत, बहुत आला।
क्या बताओ क्या
ये देखिए यहाँ अगर आपको बीज खरीदना है किसी भी चीज का, यहाँ पे हर चीज का बीज मिल जाएगा।
तुम चुप रहना, शहर में जाना पड़ेगा।
हमारे यहाँ का पता है Indian museum बीज भंडार। ये चिराला पैथो।
सुनना मिलता है तो बोला नहीं। अरे वो गरम मसाला
ये देखिए गरम मसाला।
चटपटा
अगर आपको पुलाव, बिरयानी या जो भी जिसमें भी गरम मसाला के इस्तेमाल होता हो, उससे रिलेटेड आपकी ज़रूरत हो तो आप ले जा सकते हैं।
कब काटा होगा रे जलसा हो गया, कब काटा होगा जलसा हो गया होगा।
ये देखिए बहुत ही कड़ी मेहनत के बाद अजीबो गरीब चीज़ है।
अरे ये कोहड़ा सड़ बोलते कोहड़ा।
ये कोहड़ा है शायद, हमारे भाषा में कोहड़ा बोला जाता है। और ये नेनुआ है।
निकलना खुश कर दो,
ये देखिए यहाँ पे खाने वाली चीजें हैं। ये देखिए ये मकई है जिसे हम कॉर्न भी बोलते हैं, इसी से पॉपकॉर्न बनता है जी।
और आप इसे भुट्टा भी बोल सकते हैं
ये देखिए कुछ बीज तो यहाँ पर भी है, लेकिन पता नहीं किस चीज का बीज है।
तो हाँ,
और ये देखिए बहुत ही खूबसूरत,
ये पहले के टाइम के लोग कैसे अनाज उगाते थे और उसे मार्केट
ये किसानों के मेहनत दर्शाया गया है। और यहाँ पे भी बीज भंडार है। ये देखिए हम आपको ऐसी ऐसी चीजें बहुत ही दिखाते रहेंगे।
कैसे खेती किया गया धान के।
ये देखिए यहाँ पर किसानों के द्वारा हल चलाकर खेती किया जा रहा है। ये देखिए यह है अमरूद, गुआवा। ये झाड़ियों को तोड़कर एक जगह इकट्ठा करके रख दिया गया है।
अभी इमली देखे।
ये मसालों का भंडार है, यहाँ हर तरह का मसाला मिल जाएगा आपको।
हाँ।
यहाँ पर आपको हर तरह का मसाला उपलब्ध है। कोई भी मसाले का जरूरत है आपको। यहाँ देखिए मरीच रखा हुआ है जिसे हम गोलकी भी बोलते हैं। कहीं ना कहीं जीरा भी रखा हुआ होगा जरूर, बस हमें तलाश करना है। ये देखिए ये मकई है, इसे भुट्टा भी हम कहते हैं। ये देखिए गन्ना। ये मुझे देखने से तो लग रहा है कि चूना है, जिसे हमारे बिहार के लोग खैनी में मिलाकर रगड़ कर खाते हैं। अगर वो यहाँ पर आ गए और खैनी है चूना का कमी पड़ गया तो यहाँ से निकाल भी सकते हैं वो, उनकी कोई गारंटी नहीं।